इस वीडियो में हम Class 9th Sanskrit की प्रश्न बैंक 2022 की इकाई 18 के क्वेश्चंस को समझेंगे। आपका क्वेश्चन है, अधोलिखितेषु नाट्यांशम अधिकृत्य प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत। नीचे लिखे हुए नाटक के अंशों को आधार मानकर प्रश्न उत्तर लिखिए। तो आपका पहला यहाँ पर नाटक दिया गया है मल्लिका। मल्लिका कहती है, भो अत्र पूजनम न भविष्यति, यहाँ पूजन नहीं होगा। अहम स्वसखी भी सह स्वः प्रातः काशी विश्वनाथ मंदिरम गमिष्यामि। मैं अपनी सखियों के साथ कल प्रातः काशी विश्वनाथ मंदिर जाऊंगी। तत्र गंगा स्नानम धर्म यात्राश्च वयम करिष्यामः। वहाँ गंगा स्नान और धर्म यात्रा हम सब करेंगे। चंदन ने बोला, सखी भी सह, सखियों के साथ, ना मया सह, मेरे साथ नहीं, विषाद नाट्यति यानी दुखी होकर बोला। मल्लिका ने बोला, आम हाँ, चंपा गौरी माया मोहिनी कपिलदयः सर्वाः गच्छन्ति। चंपा गौरी माया मोहिनी कपिला सभी जा रही हैं। अतः मया सह तवागमनस्य औचित्यं नास्ति, इसलिए मेरे साथ तुम्हारे जाने का कोई औचित्य नहीं है। वयम सप्ताहान्ते प्रत्यागमिष्यामः, यानी हम सब सप्ताह के अंत में वापस आ जाएंगे। तावत गृह व्यवस्थां धेनुः दुग्ध दोहन व्यवस्था परिपाल्य, तब तक आप घर की व्यवस्था और गाय के दूध दोहने की व्यवस्था का परिपालन करें, यानी उसको संभालें। तो इसमें आपका क्वेश्चन है, मल्लिका पूजार्थम सखी भी सह कुत्र गच्छति स्म, यानी मल्लिका पूजा के लिए सखियों के साथ कहाँ जा रही थी? विश्वनाथ मंदिरे सखी भी सह गच्छति स्म, यानी विश्वनाथ मंदिर में सखियों के साथ जा रही थी। फिर अगला है, किम दुग्ध दोहनम परिपाल्य, तो आंसर है धेनुः दुग्ध दोहनम परिपाल्य। फिर अगला है, वयम कदा प्रत्यागमिष्यामः, हम सब कब वापस लौट कर आएंगे? वयम सप्ताहांते प्रत्यागमिष्यामः, यानी हम सब सप्ताह के अंत में वापस आ जाएंगे। फिर अगला आपका नाटक है, भ्रांतः कश्चन बालः पाठशाला गमन वेलायाम क्रीडितुम आगच्छत्। भ्रांतः मतलब भटका हुआ, कश्चन मतलब कोई, बालः मतलब बालक, भटका हुआ कोई बालक पाठशाला गमन वेलायाम मतलब कि स्कूल जाने के समय क्रीडितुम आगच्छत खेलने के लिए आया। किंतु तेन सह केलिभिः कालम क्षेप्तुम तदा कोऽपि न वयस्येषु उपलभ्यमान आसीत्, लेकिन उसके साथ खेलने के लिए उस समय कोई भी उपलब्ध नहीं था। यतः ते सर्वे अपि पूर्वदिन पाठान् स्मृत्वा विद्यालय गमनाय त्वरमाणाः अभवन्।
क्योंकि वे सभी पूर्व दिन पाठान यानी पहले दिन पढ़ाए हुए पाठों को याद करके विद्यालय जाने के लिए जल्दी में थे। तंद्रालुः बालः लज्जया तेषां दृष्टिपथमपि परिहरन् एकाकी किमपि उद्यानं प्रवसत्। यानी आलसी बालक शर्म से उनसे दृष्टि बचाते हुए एक किसी उद्यान में चला गया। इसमें क्वेश्चन है, कः तंद्रालु भवति, कौन आलसी था? बालः तंद्रालु भवति, यानी बालक आलसी था। फिर अगला क्वेश्चन है, बालः कदा क्रीडितुम आगच्छत्, बालक कब खेलने आया? तो बालः पाठशाला गमन बेलायाम क्रीडितुम आगच्छत्, यानी बालक पाठशाला गमन के समय खेलने आया। फिर अगला है, बालस्य मित्राणि किमर्थम त्वरमाणा अभवन, बालक के मित्र किस लिए जल्दी में थे? तो बालस्य मित्राणि पूर्वदिनं पाठान स्मृत्वा विद्यालय गमनाय त्वरमाणाः अभवन। बालक के मित्र पहले दिन के पाठों को याद करके विद्यालय जाने की जल्दी में थे। फिर अगला यहाँ पर आपका नाटक दिया गया है, भो नरोत्तम, हे नरोत्तम, ना अहम जाने, मैं नहीं जानता, यत कि को अस्ति भवान, आप कौन हैं, परंतु भवदपि उन्मीलितम में नयन युगलम, किंतु आपने उन्मीलितम यानी खोल दिए हैं, मैं मतलब मेरे, नयन युगलम मतलब मेरे दोनों नेत्र, आपने मेरे दोनों नेत्र खोल दिए हैं। तपोमात्रेण विद्याम वाप्तुम प्रयतमानः अहमपि सिक्ताभिरेव सेतु निर्माण प्रयासं करोमि। मैं तप मात्र से विद्या प्राप्त करने का प्रयास कर रहा था, जो मिट्टी के द्वारा पुल बनाने के प्रयास जैसा है। तदिदानीं विद्या अध्ययनाय गुरुकुलमेव गच्छामि, इसलिए अब मैं विद्या के अध्ययन के लिए गुरुकुल ही जाऊंगा। अन्ते तपोदत्तः विद्या ग्रहणाय कुत्र गतः, अंत में तपोदत्त विद्या ग्रहण करने के लिए कहाँ गया? तो आंसर है अन्ते तपोदत्तः विद्या ग्रहणाय गुरुकुलमेव गतः, गुरुकुल गया। तपोमात्रेण विद्यां प्राप्तुम तस्य प्रयासः कीदृशः, यानी तप मात्र से विद्या प्राप्त करना किसके प्रयास जैसा है? तपोमात्रेण विद्यां प्राप्तुम तस्य प्रयासः सिक्ताभिरेव सेतु निर्माणम इत अस्ति, मतलब मिट्टी से सेतु का निर्माण बनाने जैसा है। फिर अगला है, ग्रहणाय इति पदे कः विभक्ति, इसमें कौन सी विभक्ति है? चतुर्थी विभक्ति एक वचन है। फिर आपका अगला नाटक है यहाँ पर तपोदत्तः, तपोदत्त कहता है बाल्ये पितृचरणै कलेस्य मानो अपि विद्यां न अधीतवान् अस्मि। बाल्यकाल में पिता से डांट खाने के बाद भी विद्या ग्रहण नहीं की। तस्मात् सर्वैः कुटुम्बिभिः मित्रैः ज्ञातिजनैश्च गर्हितो अभवम्। इसीलिए सभी परिवारजनों से, मित्रजनों से और ज्ञात जन अर्थात रिश्तेदारों से अपमानित हुआ। हे विधे, हे विधाता, किम इयम मया कृतम, ये मैंने क्या किया। कीदृशी दुर्बुद्धि आसीत् तदा, उस समय कैसी दुष्ट बुद्धि थी। एतद अपि न चिंतितम, मैंने यह भी नहीं सोचा। भवतु किम एतेन, ठीक है अब चिंतित होने से क्या लाभ। दिवसे मार्ग भ्रांतः संध्याम यावत् यदि गृहमुपैति तदपि वरम, यानी दिन में रास्ता भटका हुआ शाम तक यदि घर वापस आ जाता है तो भी अच्छा है। न असौ भ्रांतौ मन्यते, उसे भटका हुआ नहीं माना जाता है। अतो अहम, इसलिए इदानीम इस समय तपश्चर्या विद्यां प्राप्तुम प्रवृत्तो अस्मि, इसलिए इस समय मैं तपस्या के द्वारा विद्या प्राप्त करने के लिए प्रवृत्त हूँ। तो इसमें क्वेश्चन है, कह क्लेश्यमानो अपि विद्याम न अधीतवान, कौन डांट खाने के बाद भी विद्या नहीं ग्रहण कर सका। तपोदत्तः तपोदत्त। फिर कह मार्ग भ्रांतो न मन्यते, किसको मार्ग से भटका हुआ नहीं माना जाता। तो आंसर है दिवसे मार्ग भ्रांतो संध्याम यावत यदि गृहमुपैति न असो भ्रांतो मन्यते। दिन का भटका हुआ यदि शाम तक घर वापस आ जाता है तो वह भटका हुआ नहीं माना जाता। फिर अगला है कुटुंब भी इति पदे कहा विभक्ति वर्तते, कुटुंब भी में कौन सी विभक्ति है, तृतीया विभक्ति है। तो I hope कि आपको सारे ही नाटकों का अर्थ अच्छे से समझ में आ गया होगा, इसके क्वेश्चन आंसर भी अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अगर आप संस्कृत की प्रश्न बैंक की अन्य इकाइयों को भी पढ़ना चाहते हैं तो उसकी प्लेलिस्ट मैंने अलग से बना दी है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे क्लास टेंथ की मैथ्स पढ़ना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर ज़रूर क्लिक कर दीजिए, ताकि आपको आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.